नमस्कार, welcome to our channel. In this video we will be discussing real numbers. This is theory part one. इस वीडियो में हम लोग रियल नंबर के थ्योरी को डिस्कस करेंगे और ये पार्ट वन है। इसी तरह से पार्ट टू, पार्ट थ्री ऐसे करके होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ओवरव्यू ऑफ लेक्चर, यानी कि इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं। तो पहले इंट्रोडक्शन होगा कि रियल नंबर होता क्या है, फिर Euclid Division Lemma और उसके बाद Euclid Division Algorithm और लास्टली कुछ Examples देखेंगे ऑब्वियसली इन दोनों पे बेस्ड। और चलिए शुरू करते हैं उसमें क्या सब है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन। तो रियल नंबर के बारे में अगर हम सबसे रियल नंबर्स का सबसे इजी डिफिनीशन की बात करें तो हम कहेंगे कि आ, किसी नंबर को अगर हम नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो हम कहेंगे कि वो हमारा नंबर जो है वो रियल नंबर है। अब ये ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है। कहने का मतलब कि हम अब अभी से बचपन से अब तक जितना नंबर सीखे, जो भी कुछ सीखे थे नंबर के बारे में, वो सब रियल नंबर के बारे में सीखे थे। फिर क्या कोई ऐसा नंबर है जो इमेजिनरी हो या रियल नहीं हो? तो हाँ, ऐसा है, क्योंकि हम लोग अभी तक जो भी सीखे हैं, चाहे वो एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न, ये सारा ऑपरेशन रियल नंबर पे डिफाइंड है। और दूसरे नंबर पे भी होगा, बट कुछ एप्लीकेशन ऐसा है जैसे कि हम अंडर रूट जब निकालते हैं तो हम हमेशा ध्यान रखते हैं कि अंदर वाला क्वांटिटी है वो पॉजिटिव रहे, तो रूट फोर रहता है तो इसको हम लोग टू लिखते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि अंडर रूट में माइनस वन हो, निगेटिव क्वांटिटी हो, तो इसको हम क्या करेंगे? क्या या फिर इसको हम रियल नंबर से रिप्रेजेंट कर सकते हैं? ऑब्वियसली नहीं। और इसके लिए एक अलग नंबर डिफाइन करा जाता है जिसको हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर बोलते हैं या इमेजिनरी नंबर बोलते हैं। ऑब्वियसली टेंथ क्लास में ये हमको पढ़ना नहीं होता है, पर आ, हम अगर ब्रॉडली देखें तो हमको ये दिमाग में रखना चाहिए कि रियल नंबर वो सारा नंबर है जो हम जिसको हम रियल नंबर नंबर लाइन पे दिखा सकें। अगर हम एक मैपिंग की बात करें तो हम अगर रियल नंबर का एक ट्री बनाएं तो रियल नंबर से हम दो पार्ट बना सकते हैं, रैशनल नंबर का, रैशनल नंबर और irrational number. Obviously rational number को हिंदी में क्या बोलते हैं? परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या। अब मैं हिंदी सारे का वर्ड बोलूँगा तो टाइम भी खर्च होगा, और ये तो आप कोशिश कीजिए कि आप हर एक वर्ड का इंग्लिश मीनिंग जानते हों। और एक चीज़ मेरा पर्सनल ये एक्सपीरियंस है कि मैथमेटिक्स में हिंदी या किसी भी लैंग्वेज का कोई रोल नहीं है। मैथमेटिक्स का लैंग्वेज खुद ही, मैथमेटिक्स के बारे में कहा जाता है कि mathematics is language of science. तो अगर लैंग्वेज किसी कोई लैंग्वेज सीखना है तो हमको उसी के लैंग्वेज में सीखना चाहिए, और कोई लैंग्वेज उतना मैटर नहीं करता है। तो ये सब थोड़ा बहुत इंग्लिश वगैरह जो यूज़ हो रहा है वो थोड़ा उसका मतलब है, बट मेजर जो है इसका लॉजिक और इसका एनालिटिकल जो स्किल्स है वो मैटर करता है, जो कि मैथमेटिक्स का पार्ट है और उसमें लैंग्वेज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो Real Number को हम लोग ब्रॉडली अगर जैसे कट कैटेगराइज करें तो रैशनल, इरेशनल। अब रैशनल में भी हम दो पार्ट कर देंगे, इंटीजर, फ्रैक्शंस। इंटीजर में भी हम कर देंगे होल नंबर और फिर उधर negative negative integers. Whole number में भी हम कर देंगे जीरो और स्प्लिट कर देंगे नेचुरल नंबर। वो सारा है, मैं किसी दूसरे वीडियो में मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। बट इनफैक्ट आगे वाले इसी में वीडियो में जब हमको टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग की बात आएगी तो उस केस में मैं पूरा ट्री बना दूंगा, बट अभी उतना ज़रूरी है नहीं, तो आप इसको ऐसे ही आ, रहने दे सकते हैं। आ, जैसे हम इसको यहाँ पे इंटीजर लिख सकते हैं और इधर इसको फ्रैक्शन लिख सकते हैं। इनफैक्ट इसके ऊपर भी एक ट्री बना सकते हैं, जो नंबर किसका होगा, कॉम्प्लेक्स नंबर का होगा, क्योंकि हर एक कॉम्प्लेक्स नंबर को Real Number बोल सकते हैं। और इधर non real number, non real, ठीक है, बोल सकते हैं नॉन रियल। ठीक है, तो इस तरीके से Real Number का ये सिंपल इंट्रोडक्शन है। अब हम चलते हैं आगे। तो ये कुछ हिस्ट्री है, और हिस्ट्री लोगों को बड़ा ही अजीब, मतलब कुछ लोग को बहुत अच्छा लगता है, कुछ लोग को ये ये मैथमेटिक्स का हिस्ट्री है, ऐसा ऐसा हिस्ट्री नहीं है। तो इसमें एल्गोरिदम के बारे में बताया गया है। Algorithm is a series of well defined steps which give which gives a procedure to solving a type of problem. सही बात है, एल्गोरिदम जो है सीरीज ऑफ स्टेप्स होता है। जैसे कि आप अगर यूट्यूब वीडियो देखते हैं तो यूट्यूब में आप गौर करे होंगे कि आप जो वीडियो वगैरह जो जिस टाइप का वीडियो देखते हैं वो आपको और भी सजेस्ट करा जाता है। ये सारा कुछ एल्गोरिदम से हो रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो एक एल्गोरिदम यूज़ करती है जिसमें आपके इंटरेस्ट को वो अकाउंट करके और आपको उस तरह का वीडियो प्रोवाइड कराती है। ठीक है, तो एल्गोरिदम का हिस्ट्री बहुत ही ये है। आ, ये नाइन्थ सेंचुरी में एक मैथमेटिशियन, पर्शियन मैथमेटिशियन थे, अल ख्वारज़मी। ये अलजेब्रा जो वर्ड है ये भी उनके ही एक बुक था, हिसाब अल जब्र वा अल मुकाबला। अब इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे ये मुझे पता नहीं, अरबिक वर्ड होगा, पर्शियन और अरबिक होगा, तो इसी तरह का। तो यहीं पे जो अलजब्र है इसी से अलजेब्रा लिया गया है। इनफैक्ट जैसे आपको पता होगा नंबर सिस्टम हमारे यहाँ डिस्कवर हुआ था, तो नंबर सिस्टम हमारे यहाँ से अरब के कांटेक्ट में गया और अरब से साउथ वेस्टर्न कंट्रीज़ में गया। तो हम लोग जो अरबिक न्यूमरल्स बोलते हैं वो इसलिए बोलते हैं कि अंग्रेज़ लोग उस नंबर को अरबिक बोलते थे, क्योंकि वो लोग अंग्रेज़ अरब लोग से सीखे थे और इस कारण से अरबिक लैंग्वेज करके नंबर करके बोलते हैं। अब इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात है, लीमा।
लीमा और थ्योरम में यही डिफरेंस है कि थ्योरम को हमको गिवन फैक्ट्स और जो भी हमारे पास अवेलेबल रिसोर्स होता है उसको बेसिस मान के हमको प्रूफ करना होता है। लीमा जो है वो प्रूवन स्टेटमेंट है जिसको हम लोग एज it is use करते हैं, या कह सकते हो कि वैसा थ्योरम जिसके हम प्रूफ नहीं कर नहीं कर लेकिन ये कहना थोड़ा सा थोड़ा सा मिसलीडिंग होगा, टेंथ क्लास के लिए कह सकते हैं, बट हायर लेवल में वो सही नहीं माना जाएगा। तो लीमा आप सिंपली समझिए कि प्रूवन स्टेटमेंट जो होता है, प्रूवन स्टेटमेंट मतलब प्रैक्टिकली हम प्रैक्टिकल करके देखें कि हाँ ये ऐसा ऐसा ऑब्जर्वेशन आ रहा है, अदरवाइज लेकिन इसको किसी दूसरे थ्योरम से हम प्रूफ नहीं कर सकते हैं, ये सिंपली प्रूवन स्टेटमेंट्स है। तो लीमा जो है proven statement used for proving other statement. In fact इसको यूज करके हम लोग आगे के थ्योरम को प्रूफ करेंगे। तो ये लीमा है। अब चलिए हम देखते हैं यूक्लिड डिवीजन लीमा। तो ये यूक्लिड डिवीजन लीमा कहता है कि अगर हमारे पास दो पॉजिटिव नंबर्स है ए एंड बी, तो हम क्या करेंगे, इन दो पॉजिटिव नंबर्स को there exist a unique integer q and r। अच्छा, इसको बताने से पहले मैं आपको थोड़ा सा मैं बता दूं कि आप जैसे ये तो जानते ही होंगे, जैसे किसी नंबर को हम अगर डिवाइड कर रहे हैं, जैसे फिफ्टीन मान लीजिए टू से डिवाइड कर रहे हैं, टू सेवन जा फोर्टीन, वन आया, तो ये हमारा क्या होता है, डिविडेंड होता है, ये होता है डिवाइजर, सॉरी उल्टा हो गया, ये उल्टा है, डिवाइजर ये है, डिविडेंड ये है, ये क्या है, कोसेंट है, और ये है हमारा रिमाइंडर। तो यहाँ जो ये Q लिखा गया है ये बेसिकली कोसेंट है, और R जो लिखा गया है ये रिमाइंडर है, कोसेंट और ये है रिमाइंडर, ठीक है। तो कह रहा है कि अगर दो पॉजिटिव कोई भी नंबर हो, there exist a unique integer q and r satisfying a is equal to b q plus r, where r जो जहाँ पे होगा वो ऑब्वियसली जीरो से b के बीच होगा। अब देखिए ये स्टेटमेंट सुनने में बड़ा ही बल्कि और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है अगर पहली बार देखें तो, बट आप अगर इस चीज़ को, ये जो मैं बता रहा हूँ इसको अगर आप ध्यान रखें इसको, तो देखिए इससे हमारा काम बहुत आसान हो जाएगा। फिफ्टीन को हम लोग लिख सकते हैं two into seven plus one. अब देखिए अब इससे रिलेट करना बहुत ईजी हो जाएगा। हमारा जो नंबर है ए के जगह पे फिफ्टीन है और बी के जगह पे सेवन सॉरी टू है। हम टू से डिवाइड कर रहे हैं, तो जिस नंबर से हम डिवाइड कर, जो छोटा ऑब्वियसली जो छोटा नंबर होगा उसी से हम बड़ा नंबर में डिवाइड करेंगे तभी जाके कुछ होगा, अदरवाइज बड़ा नंबर से करेंगे तो हमेशा जीरो आएगा कोसेंट, तो उससे हमारा काम नहीं बनेगा। तो हम क्या करेंगे, ये डिवाइजर हमारा होगा, ये डिविडेंड होगा। तो हम क्या करें, ट्वेल्व में फिफ्टीन को हम ऐसे लिख सकते हैं और टू को टू से डिवाइड करें तो हमको क्वोशेंट सेवन आया, तो टू सेवन जा फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन, यानी ये स्टेटमेंट सही है। इनफैक्ट ये जो एल्गोरिदम है वो एक मतलब इसके बारे में अब कहीं लिखा मैं नहीं पढ़ा, बट मेरा ऐसा मतलब ऑब्जर्वेशन है कि ये इसी तरीके से ऑब्जर्वेशन के थ्रू ही इसको प्रोपाउंड करा गया था, मतलब प्रपोज करा गया था कि ये इस तरह का होगा। तो इसमें क्या होता है कि टू से डिवाइड करें। अब देखिए हम जब भी हम कोई भी चीज़ से डिवाइड करते हैं तो अपने को बचपन से सिखाया गया है कि हम जब भी डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर हमारा इसके बराबर नहीं होना चाहिए, रिमाइंडर कम से कम एक कम होना चाहिए, तभी जाके हम हमारा डिवीजन सही होगा। तो वो यहाँ पे वही चीज़ रूल हो रहा है कि आर जो है वो बी से छोटा है और जीरो से के बराबर या ग्रेटर है। जीरो से बराबर होने का मतलब कि ऐसा भी तो हो सकता था कि हम फोर्टीन को डिवाइड करें टू से, टू सेवन जा फोर्टीन, तो क्या हो जाएगा, क्रॉस करने का मतलब क्या है, या ऐसे भी लिख सकते हैं, इस क्रॉस का मतलब होता है कि हमारा रिमाइंडर जो है आर जो है वो जीरो है। तो जीरो का मतलब ये, और ये एक एक करके बढ़ रहा है। और हम चूंकि अभी इंटीजर्स की बात कर रहे हैं तो हम डिवीजन की बात जब डिवाइड करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, फ्रैक्शन के फॉर्म में तो रखते नहीं है, अदरवाइज फ्रैक्शन के फॉर्म में तो ऑलरेडी जो नंबर है वो खुद ही रहेगा। तो हम इस तरीके से, तो आप इस तरीके का और भी एग्जाम्पल लेके देखिए, कोई भी एग्जाम्पल, अब इनफाइनाइट एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि हम सेवन करते हैं तो थ्री टू जा सिक्स, वन बचा, तो ये हमारा डिवाइजर हो गया, ये क्वोशेंट और ये, तो ये जो यहाँ रिमाइंडर बचेगा वो हमेशा हमारे डिवाइजर से एक कम होना चाहिए कम से कम, और जीरो भी हो सकता है ऑब्वियसली जब कंप्लीटली डिवाइड होगा तब। तो यही है हमारा Euclid Division Lemma कि हम नंबर को उसके डिवाइजर, क्वोशेंट और रिमाइंडर के फॉर्म में लिख सकते हैं, और रिमाइंडर जो होगा वो हमेशा डिवाइजर, ये बी जो है देखिए ना, बी क्या है डिवाइजर के जगह पे है, तो बी जो है रिमाइंडर जो है हमेशा डिवाइजर से छोटा होगा, ये बात दिमाग में रखना, इसी से हमारा सारा आगे का भी काम बनेगा। ये इसके बारे में बोला कि रिजल्ट पहले से ही नोन था, बट इसका रिकॉर्डेड जो मतलब एक प्रूफ है वो है seventh book of Euclid Elements. Euclid division algorithm जो है इसी पे बेस्ड है ऑब्वियसली, एकदम ऑलमोस्ट आपको दिख जाएगा। तो हम लोग चलते हैं अगले टॉपिक पे। तो ये देखिए Euclid Division Algorithm है, यहाँ पे बस एक डिफरेंस दिखाने के लिए कि नंबर जो है हमारा सी एंड डी है। और एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि मैं टर्मिनोलॉजी को NCERT का ही टर्मिनोलॉजी यूज़ करा हूँ, जिससे कि आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं हो और आप वन टू वन रिलेट कर सकें, ठीक है। तो ये Euclid division lemma, apply Euclid division lemma to C and D. तो हम आप लोग अभी देखे थे कि अगर हमारे पास अगर ये इसको हम कुछ इस तरह से दिखा सकते हैं कि हमारा सी नंबर डिविडेंड है और उसको हम लोग डी से डिवाइड करें, ऑब्वियसली जो नंबर छोटा होगा उससे बड़ा, तो प्रिज्यूम करा हुआ है कि डी हमारा छोटा है और सी बड़ा, वैसे कोई नहीं है, अगर हमको चाहेंगे तो उसको चेंज करके, मतलब अगर हम आ, सी से डिवाइड करें और डी अगर हमारा डिविडेंड हो तो हम इस इक्वेशन को चेंज कर सकते हैं, डी को इधर ले आएंगे और सी को इधर ले आएंगे, मतलब इसको स्विच करना पड़ेगा, बट हम इसको देखते हैं। तो अगर इसको डिवाइड करें तो हमारा रिमाइंडर सॉरी कोसेंट क्यू आया और रिमाइंडर are आया। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि remainder quotient into dividend divisor, तो क्या हो जाएगा, मतलब Q C is equal to D into Q plus R. और ऑब्वियसली are के बारे में हमको क्या पता है कि आर जो होगा वो बी से छोटा होगा और आर के बीच होगा। अब कह रहा है ये एल्गोरिदम है, तो एल्गोरिदम जो है स्टेप्स को फॉलो करता है और इटरेटिव होता है, मतलब उसको रिपीट करता है कई बार अक्सर। तो देखिए are is equal to जब जीरो आ गया तो उस केस में क्या होगा, जो हमारा डिवाइजर होगा वो एच सी एफ होगा, और आर अगर not is equal to zero होगा तो हमारा हम क्या करेंगे, डिवीजन लीमा को फिर से रिपीट करेंगे डी और आर पे। ये स्टेटमेंट कहने की है, कहने की बात है, लेकिन हम लोग ये बचपन से सीखते आए हैं। जब एच सी एफ हम लोग निकालते थे डिवीजन मेथड से तो हम लोग यही करते थे। हम लोग क्या करते थे, हम अगले पेज पे दिखाते हैं इसको। Continue the process till remain till remainder is zero. Obviously हम लोग जब तक रिमाइंडर जीरो नहीं होता था तब तक हम डिवाइड करते रहते थे। जो divisor at the this stage, मतलब जहां रिमाइंडर जीरो हो जाए, will will be required H C F. देखिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं लेके बताता हूँ। जैसे ये यहाँ पे लेते हैं, जैसे मान लीजिए हमको निकालना है आ, कोई ऐसा बड़ा नंबर लेते थोड़ा सा, जैसे मान लीजिए एट लेते हैं और थर्टी सिक्स लेते हैं, ठीक है। तो हम क्या एट और थर्टी सिक्स का एच सी एफ निकालने के लिए, जो हम बचपन में सीखे थे तरीका, तो हम लोग क्या करते थे, थर्टी सिक्स में एट से डिवाइड करते थे, तो एट फोर जा थर्टी टू, अब इसमें से क्या बचता था चार, तो हम क्या करते थे डिवाइजर को फिर डिविडेंड के पास ले आते थे यहाँ, और इसको टू या एट, अब ये हमारा जीरो आ गया। जिस मोमेंट में जीरो आया उस मोमेंट में जो हमारा डिवाइजर होता था, ये हमारा डिवाइजर है, तो जब रिमाइंडर जीरो हो, उस रिमाइंडर जीरो हो तो हम लोग वापस लौट के देखते थे कि डिवाइजर क्या है, और ये हमारा इन दोनों का एच सी एफ होता था फोर। तो आपको एल्गोरिदम जो ये basically Euclid Euclid division algorithm जो है, इसको हम लोग बचपन से जान रहे हैं। हाँ, उस समय बोला नहीं गया था कि ये यूक्लिड डिवीजन लीमा या एल्गोरिदम है, और हमको सिखाया गया था कि हाँ चलो ऐसे ऐसे कर लो, कि ऐसे डिवाइड करो और जो रिमाइंडर आएगा फिर हम डिवाइजर, जो हमारा डिवाइजर पहले होगा उसको वापस डिविडेंड बना देंगे और जो रिमाइंडर होगा वो डिवाइजर बन जाएगा, और इसी तरह से प्रोसेस को रिपीट करेंगे टिल हमारा रिमाइंडर जीरो आ जाए, और वहाँ पे लास्ट मोमेंट में जब हमारा डिवाइजर होता था वो हमारा एच सी एफ होता था। तो ये बेसिकली एल्गोरिदम वही है। तो आपको पीछे वाले को रिकॉल कीजिए, आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। ये रिमार्क क्या लिखा हुआ है कि Euclid division lemma and algorithm are so closely interlinked that people often call former as division algorithm also.
और ठीक है, सही बात है, दोनों ही बहुत ही इंटरलिंक्ड है एकदम ऑब्वियसली। ऑल्दो ये हाँ यहाँ पे लिखा हुआ है कि Euclid Division Algorithm जो है वो पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए डिफाइन करा गया, but it can be extended to all all integers except zero. हाँ ऑब्वियसली बी अगर जीरो होगा तो हमारा डिनोमिनेटर, जैसे हम डिवाइड कर रहे हैं फिफ्टीन अपॉन टू कर रहे थे, तो डिनोमिनेटर में हमारा टू था, क्योंकि बी क्या है, बी है हमारा डिनोमिनेटर, तो जिसे डिवाइड कर रहे हैं डिवाइजर, डिवाइजर डिनोमिनेटर में आता है, ये तो पता होगा। तो b not equal to zero कहने का मतलब ये है कि ऐसा जीरो अगर डालेंगे तो ये नंबर अनडिफाइंड हो जाएगा इसका रिजल्ट, तो ऑब्वियसली वो नहीं कर पाएंगे। However we shall not discuss this aspect here. ये NCERT में लिखा हुआ है, बट मैं कहूँगा कि मैं इसको डिस्कस कर सकता हूँ प्रोवाइडेड कि आप लोग इंटरेस्टेड हो, नंबर एक, नंबर दो कि आप लोग इस चीज़ को हैंडल कर सकें। इसमें अपने को कोई रॉकेट साइंस नहीं है, करना क्या है सो मैं बता देता हूँ, अब खुद से ट्राई कर सकते हैं। हमको क्या होगा कि अब हमारा ये दोनों जो है, दोनों में से कोई एक भी हो सकता है या दोनों हो सकता है, वो निगेटिव होगा। तो इनइक्वलिटी में क्या होता है कि जब हम इनइक्वलिटी को इक्वलिटी के जैसा ही ट्रीट करना है, जब तक हमारा <clears throat> sorry जब तक हमारा नंबर इन्वॉल्व जो है वो पॉजिटिव नंबर्स है, पॉजिटिव नंबर्स को भी मतलब उसको इंटीजर और फ्रैक्शन से प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब निगेटिव नंबर होगा तो वो चेंज हो जाएगा। जैसे कि हम जब भी लिखते हैं तो two minus two x is equal to four है, तो हम लोग क्या लिखते हैं, x is equal to minus two. लेकिन अगर इनइक्वलिटी अगर की बात करें तो देखिए two x is equal to, यहाँ इनइक्वलिटी अगर हम एक बार लिख दें, और जिस तरफ इसका इनइक्वलिटी का दिमाग में रखने का तरीका देखिए, ये तीन तरीके से हो सकता है, ऐसे हो सकता है, इक्वल और ऐसे। जिस तरफ दो टिप है वो वो नंबर बड़ा नंबर होगा, ऐसे दिमाग में रखना है, एज सिंपल एज that. तो जैसे अगर मान लीजिए ऐसे दिया हुआ है, इसको इसको दिया हुआ है ग्रेटर देन, तो हम लोग लिखेंगे पॉजिटिव सब कुछ है तो हम ऐसे लिख देंगे। लेकिन अगर यहाँ पे रहता minus two greater than four, तो जब हम इसको हम स्विच करेंगे माइनस टू से तो ये इनइक्वलिटी भी चेंज हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा। यही अंतर है, तो इसी का यूज होता है और कोई ज़्यादा है नहीं, ठीक है। तो हम लोग उसको बाद में कभी डिस्कस कर लेंगे अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। ये एग्जाम्पल है यूक्लिड एल्गोरिदम का। तो आप या तो एल्गोरिदम यूक्लिड एल्गोरिदम को हम लोग एक बार यहाँ पे लिख देते हैं। ये एल्गोरिदम क्या कहता है, a is equal to b q plus r, और आर हमारा क्या है, लेस देन बी। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको डिवाइड करना शुरू करेंगे, और डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व सेवन फिफ्टी सिक्स, और ये है फोर थाउजेंड। इसको ऐसे लिखने से अच्छा है इसको प्लेन लाइन से लिखें, क्योंकि हम लोग एफ सी एम में ऐसे ही ड्रॉ करते थे। अब इसको देखिए, इसको थ्री से अगर करें तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड और सिक्स और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो क्या हो जाएगा ज़ीरो टू फोर। अब बड़ा ही इंटरेस्टिंग नंबर है फोर ट्वेंटी। तो अब देखिए, अब ये हमारा वापस क्या बनेगा, डिवी ये बन जाएगा डिविडेंड बन जाएगा। अब यहाँ सॉरी इसको कीजिए फोर से फाइव से तो होगा नहीं, तो फोर से करना पड़ेगा क्योंकि फोर थाउजेंड है तो ये थोड़ा बड़ा कम क्वांटिटी हो जाएगा। तो फोर टू ज़ा एट और sorry sorry four zero four two ज़ा एट और फोर सिक्सटीन। अब देखिए इसमें से टू यहाँ से इसको लाइए फिफ्टीन, तो हो जाएगा सेवन नाइन तो थ्री और ये कैंसिल। फिर इसको फोर ट्वेंटी वन करते हैं, थ्री सेवेंटी टू, तो रिमाइंडर क्या बचेगा थर्टी और फिफ्टी में दो कम कर दीजिए फोर्टी एट। इसको ऊपर से भी ऐड करके देख सकते देख सकते हैं ज़ीरो और ग्यारह बारह सही है। अब इसमें हम क्या करेंगे थ्री सेवेंटी टू इसको हम इधर ले आते हैं forty eight three seventy two. अब हमको फिफ्टी है तो सेवन से तो हो ही जाएगा, सेवन से ज़्यादा नहीं होगा तो सेवन करते हैं, तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स और ट्वेंटी एट और आठ पाँच तेरह थर्टी थ्री, ठीक है थर्टी सिक्स, तो ये थर्टी सिक्स बचेगा। अब फोर्टी एट यहाँ पे लाइए, फोर्टी एट लाएंगे तो वन, तो थर्टी सिक्स बचा क्या ट्वेल्व। अब थर्टी सिक्स आया थ्री थर्टी सिक्स कट गया, यानी कि कहने का मतलब रिमाइंडर जीरो आ गया। तो जब रिमाइंडर जीरो आए उस समय हमारा जो डिविडेंड है वो हमारा आंसर एच सी एफ है। तो हम अगर एच सी एफ की बात करें तो वो हमारा ट्वेल्व निकला, लेकिन आ, थोड़ा सा अगर हम एल्गोरिथम के प्रोसीजर को फॉलो करें तो हम लोग ऐसे डिवीजन करके और हम लोग इसको स्टेप बाय स्टेप लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, तो इसको हम लोग लिखेंगे सबसे पहले twelve five seven six is equal to जो हमारा डिवीजर है उसको डिवाइजर है sorry forty two into three plus remainder four twenty. अभी हमारा रिमाइंडर जीरो नहीं है तो ये हमारा स्टेप वन हुआ। तो हम यहाँ पे रिमाइंडर को हमेशा देख चेक करते रहेंगे। दूसरे में क्या करेंगे, अब हमारा जो रिमाइंडर था वो बन गया डिवाइजर, तो हम और और जो हमारा डिवाइजर था वो बन गया डिविडेंड। तो हम यहाँ पे ऐसे लिखेंगे is equal to four twenty into four plus three seventy two. Obviously ये अभी भी नहीं है जीरो। तो तीसरे स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा लिखना पड़ेगा ऑब्वियसली कि यहाँ पे since r is not zero तो हम लोग एल्गोरिथम को फिर से रिपीट करेंगे और इस इस तरीके से हमारा ये रिमाइंडर ये हो गया। आप फोर ट्वेंटी इसको हम लोग लिखेंगे three seventy two into one plus forty eight, फिर अगली बार लिखेंगे three seventy two is equal to forty eight into seven plus thirty six, इसके बाद लिखेंगे forty eight is equal to thirty six into one plus twelve और last but not the least इसको हम लिखेंगे thirty six is equal to Twelve into three plus zero. जिस मोमेंट में जीरो आएगा हमको बी को देखना होता है, जीरो आएगा तो हमारा जो बी होगा ये हमारा एच सी एफ होगा, ठीक है। तो आप जो बचपन में ये बचपन में हम लोग ऐसे सीखे हैं, हम लोग इसको करेंगे और लिखने के लिए हम लोग ऐसे लिखेंगे और हमें उसमें एक वर्ड ऐड कर देना है कि since since here r is not equal to zero we should we should repeat the process, या we should use we should use वही Euclid Euclid algorithm again again, ठीक है ना, ऐसे करके। अब अगला चीज देखिए, तो ये प्रॉब्लम हो गया। देखिए ये बहुत ही सुंदर प्रॉब्लम, जैसे हम लोग बचपन से सीखते आते हैं कि इवन इंटीजर होता है वो टू क्यू होता है और ऑड जो होता है टू क्यू प्लस वन होता है, उसको हम यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं बस यही Euclid Division Algorithm को यूज़ करके, ठीक है। तो देखिए हमको टू इवन इंटीजर के बारे में क्या बताया गया है कि कोई भी नंबर अगर हम टू से डिवाइड कर सके, तो मान लेते हैं कि हमारा ए कोई इंटीजर है और इसको हम लोग b equal to to से डिवाइड कर रहे हैं, तो हम फिर से वही काम करेंगे। देखिए यहाँ पे टू रखिए और ए मान लेते हैं कि क्यू क्वोशेंट आया और आर रिमाइंडर आया, ठीक है, अंदर में कुछ हुआ उससे हमको मतलब नहीं है ज़्यादा, तो हमको इसको क्या करेंगे वही एल्गोरिथम के फॉर्म में लिखेंगे। तो a is equal to two q plus r, और एल्गोरिथम में कहा गया है कि हमारा आर जो है लेस देन बी होगा, यहाँ पे बी क्या है टू है, तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं आर लेस देन टू। अब चूंकि हमारा आर जो है यहाँ पे इंटीग्रल ही हो सकता है, ये सब इंटीजर को डील कर रहे हैं हम लोग, तो हमारा आर इंटीजर है, तो अगर आर ऐसा आर जो जीरो के बराबर, तो r is equal to zero एक इंटीजर है, फिर दूसरा क्या होगा वन होगा, उसके बाद दो से एक से बड़ा और दो से छोटा तो कोई इंटीजर है ही नहीं, तो हमारा दो ही वैल्यू होगा आर का। तो हम ए को कैसे लिख सकते हैं, a is equal to two q plus zero या टू क्यू प्लस वन, इसको थोड़ा सा और लिखे तो टू क्यू और टू क्यू प्लस वन। अब देखिए कोई भी इंटीजर है अगर उसको दो पार्ट में बांटे, दो ग्रुप में बांटे, तो या तो वो इवन होगा या तो वो ऑड होगा। इवन के बारे में हमको पता भी है कि टू के मल्टीपल से होता है, वैसे भी टू से डिवाइड करें और कंप्लीट, अगर आर जीरो है इसका मतलब क्या, टू से ये कंप्लीटली डिविजिबल है, तो हमारा ये नंबर क्या हो गया इवन। और इंटीजर में या तो इवन होगा या ऑड होता है, जैसे जीरो जो जीरो को इवन में काउंट करा जाता है, पर जीरो थोड़ा सा फिशी है, कैसा है फिशी, मछली वाला fishy, F I S Y fishy, Google कर लीजिएगा इसको, फिशी। तो ये इवन है और ये ऑब्वियसली हमारा क्या हो गया ऑड हो गया, ठीक है। तो हम इस तरह तरीके से जब भी कोई भी हमको जब नंबर रहेगा, और खासकर ट्रिक क्या है सो देखिए, जो नंबर हमको इसमें मल्टीपल दोनों में दिखेगा टू क्यू टू टू, तो हम हमेशा उसको डिवाइजर बनाएंगे और उसके बाद उस पर हम एल्गोरिदम लगाएंगे और एल्गोरिदम लगा के उसके बाद रिमाइंडर काउंट करें देखेंगे और उसके बाद हम उसको सॉल्व कर लेंगे, आसानी से हो जाएगा। आप खुद ट्राई करके देखिए।
ये क्वेश्चन देखिए, ऐसे सारा NCERT का क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं इसको। So that any positive odd integer is of the form of this. तो देखिए सबसे पहले ये बोला ऑड इंटीजर। अब हम हम अभी थोड़ी देर पहले क्या बोले कि जो नंबर कॉमन दिखे हम उसको डिवाइजर बनाते हैं। तो हम एक नंबर लिए ए और एक नंबर लिए बी, बी को डिवाइजर बनाना है तो बी को हम फोर ले लिए। अब हम इसको जैसे हम करते हैं ए यहाँ पे फोर, यहाँ क्वोशेंट और यहाँ रिमाइंडर, तो हमको पता है क्या कैसे इसको लिखेंगे, ए बराबर four into Q plus R. और जो हमारा एल्गोरिदम कहता है क्या कहता है कि आर जो होना चाहिए वो लेस देन बी होना चाहिए। बी का वैल्यू यहाँ पे क्या है, फोर है। अब ऐसे में कंफ्यूज मत होइएगा, ये कहने का मतलब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, चूंकि आर यहाँ पे बी यहाँ पे फोर है तो हम इसको लिख सकते हैं ऐसे फोर। अब देखिए फोर जीरो के बराबर और फोर से छोटा इंटीजर लिखना है हमको, तो आर क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है। हम इस सारे वैल्यूज के लिए ए का वैल्यू लिखेंगे, A four Q plus zero, four Q plus one, four Q plus two, four Q plus three. अब देखिए इन सारे नंबर को हम एक बार और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लिखें, four Q, four Q plus one, four Q plus two और फोर क्यू प्लस थ्री। अभी देखिए हम लोग इन इवन नंबर के बारे में क्या पढ़े थोड़ी देर पहले, वैसा नंबर जिसको हम टू क्यू के फॉर्म में लिख सके। अब क्यू जो है क्वोशेंट है, लेकिन ये ये तो बेसिकली इंटीजर है और इंटीजर का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, इंटीजर का कोई भी वैल्यू हो सकता है क्यू की जगह पे। ऑब्वियसली जब हम आ, कोई फिक्स्ड नंबर लेंगे तो उस केस में क्यू का वैल्यू भी फिक्स्ड हो जाएगा, बट अगर इन जनरल बात करें तो क्यू का वैल्यू कोई भी इंटीजर हो सकता है। तो देखिए गौर से, अगर हम इसको कहेंगे तो ऐसे लिख सकते हैं two Q, four Q plus one, two Q plus one, four Q plus three. Clearly ये और ये इवन नंबर है, क्योंकि इसको हम लोग two into some integer, Q कोई इंटीजर है, टू इंटू सम इंटीजर, ये भी टू क्यू प्लस वन भी इंटीजर होगा, तो ये हम टू इंटू सम इंटीजर के फॉर्म में लिख सकते हैं। इसीलिए ये दोनों जो हो गया ये हमारा इवन इंटीजर है। तो हम कह सकते हैं हेंस जो रिमेनिंग है वो ऑब्वियसली, और रिमेनिंग भी है कॉन्टिन्यूअस भी है, ये बात भी है, तो इवन के जस्ट बाद वाला नंबर जो होगा वो ऑड होता है। तो hence for any sorry hence any odd integer can be written can be can be of the, अरे यहाँ पे दिख रहा है नहीं रहा होगा ना, sorry, of the form Four q plus one and four q plus three. यहाँ पे अगर नहीं दिखा तो मैं एक बार रीड कर देता हूँ। Any odd integer can be of the form या can be written in the form can be of the form of four q plus one and four q plus three. तो अल्टीमेटली आपको फंडा यही समझना है, फंडा यही है कि हम लोग एल्गोरिथम को लिखेंगे और उसमें रिमाइंडर क्या हो रहा है, रिमाइंडर को हम लोग ओपन करेंगे। इन इस इनइक्वलिटी को ओपन करने आना चाहिए, क्योंकि इन हम ये ऐसा इसलिए लिखवा रहे हैं क्योंकि आर जो है इंटीजर है। अगर आर इंटीजर नहीं, इसको अगर आपको डाउट हो ना, आप नंबर लाइन ड्रॉ कीजिए, सबसे सुंदर चीज़ है। वन टू थ्री फोर, देखिए चार से छोटा, चार से छोटा इंटीजर ये है, ये है, ये है, और जहाँ पे इनइक्वलिटी के नीचे जहाँ पे ये इक्वल का साइन हो उसको इंक्लूड करना। जैसे यहाँ पे अगर इंक्लूड यहाँ पे रहता है इनइक्वलिटी तो हम फोर को भी इंक्लूड कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पे नहीं है तो हम फोर को इंक्लूड नहीं करें। तो हमारे पास ये इंटीजर आ गया, ये आ गया, ये आ गया, जीरो पे है तो जीरो को भी इंक्लूड कर लेंगे, तो वही हमारा चारों यहाँ आया। ठीक है, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग प्रॉब्लम का भी डिस्कशन देखेंगे और रिमेनिंग जो थ्योरी का पार्ट बचा हुआ है उसको भी करेंगे। Thank you for watching this video. Stay connected, like, share and subscribe. Thank you.